राधा साध्यम साधनम यस्य राधा, मंत्रो राधा मंत्रदती च राधा। सभी दोस्तों को प्रणाम, सुप्रभात और कृष्णा जन्माष्टमी की ढेर सारी शुभकामनाएँ। UTET के क्रम में मैं आज की आपके लिए लेकर आया हूँ EVS के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। तो आज का पहला प्रश्न है, विश्व का फेफड़ा के नाम से किसे जाना जाता है? तो ब्राज़ील के वन विश्व के फेफड़े के नाम से जाने जाते हैं। बीड़ी बनाने में किसका उपयोग होता है? तो बीड़ी बनाने में तेई का पत्ता यूज होता है। धुएँ से आँख में जलन होती है, इसका कारण है nitrous oxide N O, nitrogen monoxide, sorry N O होता है नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड और एन टू ओ होता है nitrous oxide. Flame of the forest के नाम से जाना जाता है टेंसू को। सलीम अली पक्षी विज्ञान केंद्र कहाँ है? तो ये कोयम्बटूर में है। सलीम अली जी को पक्षी वैज्ञानिक हैं और इनका सलीम अली जी को पक्षी वैज्ञानिक के नाम से जाना जाता है और ये कोयम्बटूर में है सलीम अली पक्षी विज्ञान केंद्र। उसके बाद जनगणना 2011 का आदर्श वाक्य था, हमारी जनगणना हमारा भविष्य। क्रिसमस त्यौहार गर्मियों में कहाँ मनाया जाता है? तो ऑस्ट्रेलिया में। हमारे यहाँ 25 दिसंबर को जाड़ों में मनाया जाता है और ऑस्ट्रेलिया में गर्मियों में मनाया जाता है। कुकी जनजाति मणिपुर में निवास करती है। चकमा जनजाति बांग्लादेश में निवास करती है। कांडला बंदरगाह का नया नाम है Deendayal port. Habibganj railway station जो भोपाल में स्थित है उसका नया नाम है Atal Bihari Vajpayee railway station. Bundelkhand expressway या इसी को बोलते हैं हजरतगंज चौराहा, इसका नया नाम है अटल पथ या अटल चौक। व्हीलर द्वीप जो उड़ीसा में स्थित है इसका नया नाम है अब्दुल कलाम, एपीजे अब्दुल कलाम। रोहतांग पुल अटल सुरंग के नाम से जाना जाता है। अगरतला हवाई अड्डे का नया नाम है महाराणा वीर विक्रम हवाई अड्डा। नेक्स्ट है, सिगरेट के धुएँ में मुख्य प्रदूषक कौन सा होता है? तो सिगरेट के धुएँ में कार्बन मोनोऑक्साइड और बेंजीन, बेंजीन होती है आपकी सी सिक्स एच सिक्स, तो ये सिगरेट के धुएँ में पाया जाता है और काफ़ी हानिकारक है। ग्रीन मफलर ध्वनि प्रदूषण से संबंधित है।
पारायुक्त जल पीने से मछलियों में ड्राप्सी रोग हो जाता है। इटाई इटाई रोग कैडमियम की कमी से होता है और ये हड्डियों व जोड़ों में दर्द का इसका कारण होता है। भारत सरकार द्वारा पेयजल में निर्धारित आर्सेनिक की मात्रा 0.01 मिलीग्राम पर पी बताई गई है। डब्ल्यू एच ओ द्वारा पेयजल में निर्धारित आर्सेनिक 0.05 मिलीग्राम पर पी। आर्सेनिक युक्त जल पीने से कैरोटोसिस रोग हो जाता है। अग्निरोधक प्लास्टिक मेलामाइन होता है। मैं आपको बता दूँ कि जो कर्मचारी अग्निशमन विभाग में काम करते हैं उनके वस्त्र मेलामाइन के बनाए जाते हैं। मेलामाइन एक थर्मोसेटिंग प्लास्टिक होता है जो गर्म करने पर ठंडा और जो गर्म करने पर मुलायम और ठंडा करने पर, हम्म, जिसे हम यदि बार बार गर्म कर दें तो जो बार बार गर्म करने पर मुलायम हो जाते हैं और बार बार ठंडे करने पर कठोर हो जाते हैं, वो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक वो थर्मोप्लास्टिक कहलाते हैं। और थर्मोसेटिंग प्लास्टिक वे होते हैं जिन्हें गर्म करने पर वे बार बार मुलायम नहीं होते हैं और ना ही ठंडा करने पर वे बार बार कठोर होते हैं। तो ये होता है आपका मेलामाइन प्लास्टिक। तो जो अग्निरोधक प्लास्टिक होता है वो मेलामाइन होता है। और अग्निशमन विभाग में जो कर्मचारी काम करते हैं उनके कपड़ों पे आसानी से आग ना लगे, इसलिए उनके कपड़े मेलामाइन के बने होते हैं। किस प्लास्टिक पर जल व तेल नहीं चिपकता है? ये टेफ्लॉन होता है। ये नॉन स्टिक्स बर्तन जो हैंडल होते हैं उसी के बनाए जाते हैं टेफ्लॉन। टेफ्लॉन का फॉर्मूला होता है सी टू एफ फोर। इसका केमिकल नेम है टेट्राफ्लोरोएथीन या टेट्राफ्लोरोएथिलीन। भारत में ई वेस्ट उत्पादन में किस राज्य का प्रथम स्थान है? ई वेस्ट मतलब इलेक्ट्रॉनिक तरीके से वेस्ट का प्रोडक्शन करना, ये महाराष्ट्र का विशेष योगदान है इसमें। बरगद के पेड़ के तने से लटकने वाली मोटी जड़ें कहलाती हैं स्तंभ मूल, इन्हें स्तंभ मूल कहा जाता है। क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। नेक्स्ट है pashmina shawl. Pashmina shawl J and K में काफ़ी प्रसिद्ध है। ये बकरी के बालों से बनाया जाता है और इसमें छः स्वेटरों के बराबर की गर्मी होती है। यदि हम छः स्वेटर को पहने और एक पश्मीना शॉल को पहने तो बराबर गर्मी देगा। इसको बनाने में 250 घंटे का समय लगता है। और यदि हमारे बालों को छः बालों को मिला दिया जाए तो वो जो बकरी का एक बाल होता है उसकी मोटाई हमारे छः बालों की मोटाई के बराबर होती है। तो इतनी गर्मी होती है पश्मीना शॉल में। अंगोरा ऊन की प्राप्ति खरगोश से होती है। रेशम ऊन का सर्वाधिक उत्पादन कर्नाटक में।
भारतीय मौसम विज्ञान विभाग नई दिल्ली में स्थित है। भारतीय मौसम वेधशाला पुणे में स्थित है। भारतीय भूवैज्ञानिक परीक्षण कोलकाता में है। आपदा प्रबंधन परीक्षण संस्थान महाराष्ट्र में है। राष्ट्रीय हिंदी संस्थान वाराणसी में है और राष्ट्रीय हिंदी संग्रहालय आगरा में है। तो आज के लिए इतना ही, फिर हम मिलेंगे आपके लिए एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।